तो हाय एवरीवन, तो सैमसंग की तरफ से आने वाला है एक नया फ़ोन जिसका नाम है सैमसंग गैलेक्सी M31s। तो चलिए आज इसका रिव्यू बताने वाला हूँ। कुछ लीक्स निकल के आ गया है इस फ़ोन के बारे में। तो फाइनली रिलीज डेट हमें पता चल गया, स्पेक्स पूरा पता चल गया इस फ़ोन के बारे में। तो वीडियो में आगे बने रहे, तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो। मेरा इंस्टाग्राम को जरूर जाके फॉलो कर ले, वहाँ से आपको अच्छे अच्छे न्यूज़ मिलते रहेगा। तो जरूर चैनल को जो सब्सक्राइब करेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है शरणदीप कुमार, आप सब देख रहे हो tech review Sharandeep. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अभी जो टाइम चल रहा है वो चाइना बायकॉट, मतलब चाइना को जो भी प्रोडक्ट है फ़ोन, वो बायकॉट लोग कर रहा है। यानी कि पहले जो 81% लोग फ़ोन यूज करते थे सैमसंग, मतलब कि रेडमी और रियलमी का, तो अब वो सब फ़ोन छोड़ के अब सैमसंग का फ़ोन ज़्यादा यूज करें और ज़्यादा इंतज़ार रहता है जिस फ़ोन का, उसका नाम है सैमसंग। सैमसंग का फ़ोन अब ज़्यादातर लोग यूज करने लगे, तो इंतज़ार अभी लोग का होगा सैमसंग गैलेक्सी M31s का। तो चलिए इसी का रिव्यू आप सबको बता देते हैं। तो इसके डिज़ाइन से बात करूं तो आपको इसको ये फ़ोन देखने में कैसा लगेगा। ये फ़ोन आपको सैमसंग गैलेक्सी M30, M31 जैसा सेम टू सेम दिखाई देखने को मिलेगा। अगर डिज़ाइन की बात करो तो कैमरा सेटअप उसी तरह का, पीछे में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन प्लास्टिक बैक देखने को मिलेगा इस फ़ोन में। चिंता मत करिए, आपको जल्दी से स्क्रैच नहीं मिलेगा। प्लास्टिक मिलेगा लेकिन वो हाई क्वालिटी का प्लास्टिक रहेगा, थोड़ा ज़्यादा मजबूत और स्क्रैच प्रूफ रहेगा वो प्लास्टिक। तो कलर की बात करूँ तो ब्लू, ब्लैक और वाइट कलर में ये फ़ोन इंडिया में लॉन्च हो सकता है। अगर मैं बात कर लूँ इस फ़ोन की डिस्प्ले से, 6.5 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले आता है, फुल HD resolution के साथ। इन्फिनिटी ओ का डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि बीच में आपको नोच छोटा सा देखने को मिलेगा। सुपर एमोलेड पैनल दिया हुआ है इस फ़ोन में 6.5 इंच का फुल HD plus display के साथ। अगर इस फ़ोन की बैटरी की बात करूँ तो 6000 mAh का बैटरी देखने को मिलेगा, यानी कि 6000 mAh का बिग बैटरी आपको इस फ़ोन में देखने को मिल सकता है। कितना भी पबजी खेलिए जल्दी से आपका बैटरी नहीं ख़त्म होगा। ऊपर से इसमें 25 वाट का Fast charger भी आपको बॉक्स में ही देखने को मिल जाता है। रिवर्स चार्जर भी का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, यानी कि इस फ़ोन से आप दूसरा भी फ़ोन चार्ज कर सकते हैं रिवर्स। तो 6000 mAh का और पावर बैंक की तरह भी ये फ़ोन को आप यूज कर सकते हैं। तो ये बैटरी की हो गई। तो अब इस फ़ोन की कैमरा की बात करूँ तो इस फ़ोन में आपको Quad Camera का सेटअप देखने को मिल जाता है। Quad Camera यानी कि आपको प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है, जो कि सैमसंग का सेंसर के साथ ये फ़ोन आएगा। 12 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस और 5 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर और जो 5 मेगापिक्सल का है सुपर माइक्रो लेंस के साथ ये फ़ोन आपको देखने को मिल जाता है। 32 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि सेल्फी के लिए काफ़ी अच्छा खासा मेगापिक्सल है, जिसमें अच्छे खासा आप सेल्फी क्लिक कर पाएंगे इस फ़ोन से। अगर इस फ़ोन की प्रोसेसर की बात करूँ तो Exynos का 9611 Processor के साथ ये फ़ोन लॉन्च होगा, जो कि अच्छा खासा प्रोसेसर, यानी कितना भी PUBG खेलिए आपका फ़ोन लैग नहीं करने वाला है। तो सैमसंग का प्रोसेसर अच्छा ही होता है, क्योंकि जो आगे भी फ़ोन लॉन्च हुआ है सैमसंग गैलेक्सी M30, उसमें भी इसी तरह का प्रोसेसर था, वो एकदम मक्खन की तरह फ़ोन चलता था। तो प्रोसेसर की बात होगी तो प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा दमदार आपको देखने को मिल जाता है। अगर इस फ़ोन की मैं बात कर लूँ फिंगरप्रिंट के, तो फिंगरप्रिंट इन डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाता है, डिस्प्ले पर ही फिंगरप्रिंट, फेस अनलॉक देखने को मिल जाता है, 3.5 mm का जैक देखने को मिल जाता है और टाइप सी USB type C भी आपको देखने को मिल जाएगा इस फ़ोन के साथ। 3.5 mm का जैक भी देखने को मिल जाएगा इस फ़ोन के साथ। एंड्रॉयड 10 और सैमसंग का ही सॉफ्टवेयर के साथ ये फ़ोन आएगा इंडिया में। अगर इस फ़ोन की रैम वेरिएंट की बात कर लूँ तो ये फ़ोन हो सकता है 6 GB 128 GB storage के साथ इंडिया में लॉन्च। 6 GB RAM and 128 GB storage के साथ ये फ़ोन लॉन्च हो सकता है। मेन जो इसका लोग इंतज़ार कर रहे हैं प्राइस जहाँ तक मुझे पता है तो 17 से 18 हज़ार के बीच में 6 GB RAM and 128 GB storage के साथ ये फ़ोन इंडिया में लॉन्च हो सकता है। 18 हज़ार तक के अंदर में ये फ़ोन लॉन्च हुआ तो एक बेस्ट स्मार्टफोन होगा। तो ये कुछ सैमसंग गैलेक्सी के बारे में निकल के आ गया। तो फाइनली रिलीज डेट की बात कर लूँ तो 30 जुलाई को ये फाइनली अमेजॉन पर लॉन्च हो रहा है 12 बजे, और इसका फ्लैश सेल यानी कि अब बिक्री होगा 6 से 7 अगस्त को ये फ़ोन बिक्री होने लगेगा अमेजॉन पर। तो आप सबको लेने का मन हो तो जाके ले सकते हैं। तो ये कुछ सैमसंग के बारे में फ़ोन निकल गया था सैमसंग गैलेक्सी M31s के बारे में। तो वीडियो को लाइक करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा। इस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो को समाप्त करते हैं यहीं पर।